होली पार्टी में हुआ कुछ ऐसा फेहमान ने किया कुछ ऐसा कि रो रोकर हुआ सुम्बुल का बुरा हाल क्या खबरे निकल कर सामने आ रही है होली पार्टी जो हुई है उससे सब कुछ आपको बताएंगे यहाँ पर टीवी धमाका की इस खास रिपोर्ट में बहुत स्वागत है आपका टीवी धमाका पर लेकर हाजिर है आपके लिए बड़ी अपडेट होली पार्टी हो रही है इंडस्ट्री में लगतार और कल जो होली पार्टी हुई उसमें बिग बॉस के बहुत सारे सितारे नजर आए प्रियंका, सुंबुल, फहमान, सौंदर्या बहुत सारे लोग इस पार्टी का हिस्सा बने प्रियंका और सुंबुल की यहां बॉंडिंग देखने को मिली जिसने सब को काफी हैरान कर दिया क्योंकि बिग बॉस के घर में इनकी एक्विशन कुछ खास अच्छी नहीं थी लेकिन यहां जो इनकी बॉंडिंग देखने को मिली होली पार्टी में दोडों साथ में डांस करते वे नजर आए, इंज्वाय करते वे नजर आए और यहां फेहमान भी दिखाई दिये, अब क्या खबरे कह रही है फेहमान और सुम्बल जिनके बीच कहा जा रहा था कि जिनका रिष्टा अब ठीक नहीं चल रहा है क्योंकि स्टैन के कॉंसर्ट से भी फेहमान गायब रहे थे उससे पहले सुम्बल की हाउस वामिंग पार्टी में भी वो नजर आये थे अब यहां आखिर ऐसा क्या फेहमान ने कर दिया कि जिससे सुम्बल जो है वो रो रोकर उनका बुरा हाल हो गया सब कुछ आपको बताए उससे पहले अगर आपने नहीं किया है अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजे ताकि ऐसी ही अपडेट साब से बिलकुल भी मिसना हो वैल दोसतो सुम्बल तौकीर खान को यहां होली पार्टी में फैमान खान ने प्रिपोस किया है ऐसी खब्रे आ रही है सामने कि फाइनल इ फैमान ने सुम्बल से अपने दिल की बात कह दी है हैस्टेक सुमान जो इनका फैन्स हैस्टेक इने दिया हुआ है जो viral रहता है काफी fans धेर सारा प्यार देते हैं जिस hashtag को अब ऐसा लग रहा है कि वो actual में बिलकुल सही होता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि इन दोनों की जोड़ी कही ना कही एक दूसरे के करीब आती हुई अब और जादा लग रही है इनकी दोस्ती तो हमेशा से बता दिया है उन्हें कि वो क्या फील करते हैं उनके लिए दोनों की बात करें तो सुम्बुल अपने प्रोजेक्ट में बिजी है नागिन उन्हें उफर हुआ है ऐसी खबरे हैं और फेहमान इस वक्त कलर्स का बेली सोब धर्म पतनी कर रहे हैं यानि कि करियर में तो दोनो बुलंदी को छूही रहे हैं और परसनल लाइफ में एक दूसरे के साथ तो बने हुए हैं पर वो साथ वो रिष्टा वो एक्वेशन क्या है ये अब शायद क्लियर हो जाएगा फेहमान के इस प्रोजल के बाद आप क्या सोचते हैं इस बारे में क्या लगता है आपको अग यसी ही ये जो अपडेट्स है ये आप से बिलकुल भी मिसना हो